नमस्कार 89.6 FM Sikar से मैं हूं राहुल और आइए देखते हैं शहर के मुख्य समाचार। तो आज यानी दिनांक 19 जून के मुख्य समाचार कुछ इस प्रकार हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि प्रधान जी का जाओ में रविवार शाम यानी कल शाम को सर्व समाज का प्रतिभा सम्मान समारोह हुआ। कार्यक्रम में दसवीं और बारहवीं कक्षा में 90 प्रतिशत से अधिक अंक लाने वाले 125 से ज्यादा स्टूडेंट्स को राजीव गांधी टैलेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। वहां विधायक राजेंद्र पारिक ने संबोधित करते हुए कहा कि प्रतिभावान विद्यार्थियों को सम्मानित करते हुए हम खुद गौरवान्वित हो रहे हैं। उन्होंने विद्यार्थियों से कहा कि अपने सपनों का सीकर बनाने का मन है, सीकर शिक्षा नगरी के रूप में स्थापित हो चुका है और इसके लिए कोचिंग संस्था संचालकों का आभार जताया। साथ ही राजेंद्र पारिक ने विद्यार्थियों को नशे से दूर रहने की अपील की। समारोह में नगर परिषद सभापति जीवन खान ने स्वागत भाषण देते हुए विद्यार्थियों को मेहनत व लगन के साथ पढ़ते हुए सफलता हासिल करने का आह्वान किया। वहीं एक और कलेक्टर डॉक्टर अमित यादव ने सम्मान समारोह को बेहतरीन पहल बताया। उन्होंने कहा, जो स्टूडेंट्स 90 प्रतिशत से अधिक अंक लाए हैं वे सम्मान पाकर 100 प्रतिशत लाने का प्रयास करेंगे। वहीं मैं आपको बता दूं कि कार्यक्रम में प्रिंस एजुहब के जोगेंद्र सुंडा और सुभाष मील ने विचार व्यक्त किए। साथ ही कार्यक्रम का मुख्य आकर्षण दैनिक भास्कर के स्टेट हेड मुकेश माथुर बतौर अतिथि मौजूद रहे। अतिथियों ने स्टूडेंट्स को प्रशस्ति पत्र और प्रतीक चिन्ह देकर सम्मानित किया। समारोह में उप सभापति अशोक चौधरी, ब्लॉक शिक्षा अधिकारी सुमन चौधरी, बलदेव सिंह, पार्षद सजाउद्दीन चौहान, सईद अहमद कुरैशी, आबिद जाटू, निशार जाटू सहित कई लोग मौजूद रहे। साथ ही 89.6 FM Sikar के एमडी डॉक्टर अमित माथुर को भी उनके सराहनीय कार्य के लिए सम्मानित किया गया। वहीं एक और मैं आपको बता दूं कि इस बार 89.6 FM Sikar के तत्वाधान में Rex International School presents open mic activity होने वाली है। ये प्रोग्राम 21 जून को विश्व संगीत दिवस के उपलक्ष्य में होने जा रहा है, जिसमें आम जन भी पार्टिसिपेट कर सकेंगे। वहीं मैं आपको बता दूं कि ये प्रोग्राम रामलीला मैदान के धनुष गदा सर्किल पर आयोजित होगा, जिसमें आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कार्यक्रम शाम को छह बजे से शुरू होगा। साथ ही मैं आपको बता दूं कि FM Sikar के आरजे सूरज तथा रेक्स इंटरनेशनल स्कूल के डायरेक्टर अमर खत्री, जितेंद्र कालेर, योगेश जैन, राकेश चौधरी, प्रियंका वर्मा ने आज पोस्टर विमोचन रेक्स इंटरनेशनल स्कूल में किया।
Rex International School FM Sikar मिलकर 21 जून को वर्ल्ड म्यूजिक डे के ऊपर एक प्रोग्राम कर रहे हैं, ओपन माइक एक्टिविटी। आइए आप भी सब हमसे जुड़िए और आनंद लीजिए ओपन माइक एक्टिविटी का प्रोग्राम का।
वहीं दूसरी ओर जैन सोशल ग्रुप शेखावाटी द्वारा दिनांक 16 जून से 18 जून तक प्रातः 6 बजे से 8 बजे तक जैन भवन सीकर में योग व ध्यान शिविर का आयोजन किया गया था, जिसमें कल तीसरे और समापन दिवस पर ध्यान और योग कितना महत्वपूर्ण है और इससे लाखों लोगों ने अपना जीवन बदला है, इसकी जानकारी जयपुर से आई प्रशिक्षिका कविता जैन व उनकी टीम द्वारा दी गई। साथ ही कार्यक्रम का शुभारंभ दीप प्रज्वलन मनोज सरिता पाटोदी जिगर वाले जैन भवन के अध्यक्ष विमल जैन, मंत्री किशोर जी संघी, नया मंदिर के मंत्री पवन जी जैन ने किया। लगभग 200 से अधिक महिलाओं और पुरुषों ने योगा का लाभ उठाया। अंत में कविता जैन और उनकी सहायिका अर्पिता माथुर और सेजल जैन का ग्रुप के सदस्यों ने प्रतीक चिन्ह देकर सम्मानित किया। ग्रुप के मंत्री अमित एकता छाबड़ा एवं हितेश अंजू बाकलीवाल द्वारा कार्यक्रम के इस शिविर का पुण्यार्जन स्वर्गाशी श्री नथमल जी पाटोदी की पुण्य स्मृति में उनकी धर्मपत्नी श्रीमती नारायणी देवी मातेश्वरी, श्री मनोज कुमार जी, सरिता देवी और पाटोदी परिवार का सम्मान किया गया। साथ ही मैं आपको बता दूं कि योग शिविर के संयोजक आशीष ऋतु जयपुरिया, सुनील ममता छाबड़ा, दीपक राजश्री संघी और अभय दीपाली सेठी द्वारा सभी का आभार व्यक्त किया गया। वहीं एक और राजस्थान राज्य भारत स्काउट गाइड जिला मुख्यालय राधा कृष्ण मारू राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय सीकर में आयोजित ग्रीष्मकालीन प्रशिक्षण शिविर में आज दुल्हन मेकअप प्रतियोगिता का आयोजन प्रशिक्षिका सुनीता कुमावत व संगीता सैनी के नेतृत्व में किया गया। सुनीता कुमावत व संगीता सैनी ने बालिकाओं एवं महिलाओं को विगत एक माह में बहुत ही शानदार तरीके से तराशा और ब्यूटिशियन का प्रशिक्षण प्रदान किया, जिसमें 40 से अधिक बालिकाओं एवं महिलाओं ने भाग लेकर शानदार प्रदर्शन किया। भाग लेने वालों में ममता बागड़ी, रिंकू कुमावत, साक्षी, अक्षिता कुमावत, खुशबू कुमावत, सोनिया, सुशीला, ऋतिका, कृष्णा, आफरीन, साइना, रेहाना, समीरा, समरीन, मुन्नी कुमावत, सानिया, निकिता, सानिया, दीक्षा, अनन्या, दीक्षा, सुमन, सानिया जांगिड़, निर्मा कुमावत, सरिता और हीना प्रमुख रही। बसंत कुमार लाटा, सीओ स्काउट एवं शिविर संचालक ने बताया कि प्रतियोगिता में उत्कृष्ट प्रदर्शन कर निर्मा देवी प्रथम, सरिता सैनी द्वितीय व अक्षिता कुमावत तृतीय स्थान पर रही। ब्यूटिशियन के अंतर्गत दुल्हन सजाओ प्रतियोगिता का अवलोकन ब्यूटिशियन अलिशा एवं आरती ने किया। ठेठ शेखावाटी की झोपड़ियां बनाकर उनके सामने प्रतियोगिता के संभागियों ने प्रदर्शन किया। वहीं एक और ताइक्वांडो प्रतियोगिता में नवीन प्रथम, आदित्य द्वितीय व कोमल कोक तृतीय स्थान पर रही। साथ ही योग सप्ताह के तहत शिविर में योगासन का अभ्यास कराया गया। तो ये थे आज के मुख्य समाचार। अब मुझे यानी कि राहुल को दीजिए इजाजत। फिर मिलेंगे कल नई खबरों के साथ। धन्यवाद।
89.6 FM Sikar शहर की धड़कन।